साल 2022 जाने वाला है तो चलिया आज साल 2022 की टॉप 10 इंडिन फिल्मों पर नजट डाल लेते हैं इस लिस्ट में नमबर 10 पर है 777 Charlie जो कि एक वफादार कुत्ते की कहानी है नमबर 9 पर है Mani Rattam की PS1 ये एतिहासिक फिल्म चोल राजाओं की कहानी पर अधारित है नमबर 8 पर है Sita Ramam जो की लव स्टोरी बेस्ट एक टेलगू फिल्म है नमबर साथ पर है मेजर ये फिल्म ताज होटल पर हुए आतंकवादी हमले की कहानी है नमबर 6 पर है रोकेटरी आर मादवन की फिल्म इस रोके एक स्पेस इंजिनियर के संघर्ष की कहानी है नमबर 5 पर है रिशव शेटी की कांतारा जो की अपनी संस्कृतिय और धार्मिक मानेताओं को बचाने की एक लड़ाई है नमबर 4 पर है विक्रम कमल हासन की दमदार एक्शन मूवी है नमबर 3 पर है केजिए चेप्टर 2 सूपरस्टार यश की मोस्ट वॉंटेड फिल्म है नमबर 2 दकाश्मीर फाइल्स विवेक अगनी होतरी की ए फिल्म कश्मीरी पंडितों पर हुए अत्याचार की सची घटना है और अब साल की नमबर 1 फिल्म आरारार जो की मशूर डेरेक्टर रैसेस राजा मूली की शानदार फिल्म है जिसने सबी फिल्मों के रिकोर्ड टोड़ते हुए बारा सो करोड रुपे से भी जादा की कमाई की थी इसे गाईज आपको इसमें से सबसेची फिल्म कौन से लगी कमेंट सेक्शन में ज़रू लिक्राइज शारुक खान की पठान मूवी पर बवाल मत चुका है और ये बवाल इसके गाने बेशरम रंग की वज़े से हुआ है असल में इस गाने के लिए एक्टरस दीपिगा पादु को ने ओरेंज कलर की बिक्नी पहनी है जो की बिलकुल भगवा रंग की तरह ही दिख रही है और इसलिए बद्यपरदेश के मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने इसका विरोध करते हुए कहा कि अगर गाने से सीन्स और ड्रेस नहीं बदले गए तो वो राज्य में मूवी रिलीज नहीं होने देंगे क्योंकि बॉलिवुड अक्सर इस तरह पहले भी हिंदू धर्म का अपमान करते आया है और इस बार तो उन्होंने सारी हदे पारी कर दी है अब इस स्टेक्मेंट के बाद स्वरा भासकर ने ये क्या कह दिया जरा ध्यान से सुनिएगा मिलिये हमारे देश के सत्ता धारी राजनेताओं से इन्हें अब इनेत्रियों के कपड़ों को देखने से फुरसत मिलती तो क्या पता कुछ काम भी कर लेते हैं अब इस बयान के बाद तो लड़ाई और भी जादा बढ़ने वाली है लेकिन आप इस लड़ाई में पठान के साथ हैं या खिलाफ कोमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डीमेट अकाउंट का लिंक गिवन है पड़ाफ़ से राईए और अपना डीमेट अकाउंट खुलवाईए और अपनी इंवेस्मेंट आज से ही शुरू करिए ऐसे मेजन वीडियो के लिए शेयर सब्सक्राइब और लाइक लते अगले वीडियो में